दोस्तों दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं यूपीटेट CTET में आए हुए पर्यावरण अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी की। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक, लवकुश बैराज परियोजना है तो दोस्तों किस लिए है ये? यह है पेयजल के लिए। आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो, भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो दोस्तों वह है जलोढ़ मृदा। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, ह्यूमरस उदाहरण है। तो दोस्तों ह्यूमरस किसका उदाहरण है? यह है जैविक क्लोराइड का। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्न में से किस राज्य में नलकूपों द्वारा सिंचित भूमि क्षेत्र सबसे अधिक है? तो दोस्तों किस राज्य में है? यह है उत्तर प्रदेश में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत है। तो दोस्तों सबसे बड़ा स्रोत क्या है? नलकूप है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः, उन्नीस सौ तीन में भारतवर्ष की पहली चीन चीनी मिल कहाँ स्थापित की गई थी? तो दोस्तों यह स्थापित की थी प्रतापपुर में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. दोस्तों देखिए प्रतापपुर में है ना कि प्रतापगढ़ में, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात, उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार अधिनियम उन्नीस सौ पचास अंतर्निहित है। तो दोस्तों किस अनुसूची में है? यह है नवी अनुसूची में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? देखिए पिछले भी सेट में बताया था गोरखपुर किस नदी के तट पर है, यह है राप्ती नदी के तट पर। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय स्थित है। तो दोस्तों यह कहाँ स्थित है? यह है उत्तर प्रदेश में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से जिले में मौदहा परियोजना स्थित है? तो दोस्तों यह है हमीरपुर में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में कौन निम्नलिखित शहरों में कौन सा गोमती नदी के तट पर स्थित है? तो दोस्तों गोमती नदी कहाँ बहती है? यह बहती है लखनऊ में, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो बताइए दोस्तों कौन सा सही सुमेलित है? देखिए सांडी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? ये हरदोई में है, हरदोई के सांडी इलाके में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है। तो दोस्तों कहाँ स्थापित किया जा रहा है? यह इटावा में स्थापित किया जा रहा है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, रिक्त स्थान में उचित चयन भरें। दो हज़ार ग्यारह में उत्तर प्रदेश का अभिलिखित रिकॉर्डेड वन क्षेत्र अपने कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना परसेंट रहा है? तो दोस्तों यह रहा है सात परसेंट। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ था। दोस्तों कब हुआ था? यह हुआ था दो हज़ार एक में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C.
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, बखीरा पक्षी विहार जहाँ स्थित है वह जगह है। तो दोस्तों बखीरा पक्षी विहार कहाँ पे स्थित है? यह स्थित है बस्ती में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस जनपद में स्थित है? तो दोस्तों यह स्थित है, बताइए, लखीमपुर खीरी में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों नवाबगंज पक्षी विहार स्थित है उन्नाव जिले में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सुरहाताल पक्षी अब विहार स्थित है। तो दोस्तों यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है बलिया में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित जनपदों में कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है? तो दोस्तों बताइए कौन सा सर्वाधिक वनाच्छादित वनाच्छादित है? दोस्तों यह है सोनभद्र। सोनभद्र में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्न वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरण संकट उत्पन्न करता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूकेलिप्टस। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार है। तो दोस्तों सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है उत्तर प्रदेश का? वह है हस्तिनापुर। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वन क्षेत्र है मात्र कितना परसेंट है? दोस्तों वह है चार दशमलव चार छः परसेंट। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? तो दोस्तों यह की गई थी नवाबगंज पक्षी विहार की। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कथन क्या कह रहा है? वन नवीनीकरण संसाधन है और कारण क्या है? ये पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। तो दोस्तों देखिए कथन भी सही है, कारण भी सही है, लेकिन जो कारण है वो कथन का सही स्पष्टीकरण मतलब व्याख्या नहीं करता है। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, है दोनों सही, लेकिन ये जो है ये इसकी सही व्याख्या नहीं कर रहा है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने भाग पर वन होना चाहिए? तो दोस्तों यह होना चाहिए एक बटे तीन भाग पर। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, बैतीताल पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यह स्थित है प्रतापगढ़ में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार स्थित है। तो दोस्तों कहाँ पे स्थित है? यह स्थित है महावीर स्वामी वन्य जीव विहार है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस, कछुआ वन्य जीव विहार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यह स्थित है वाराणसी में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगले और लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस, देश में वन संबंधी शिक्षा प्रारंभ हुई। तो दोस्तों कब प्रारंभ हुई थी? अट्ठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. धन्यवाद दोस्तों।